आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारा bajaj <laughs> rahul bajaj का देहांत हो गया दोस्तों, और ये बहुत ही दुखद है। rahul bajaj ने भारतीयों को एक उम्मीद दी, भारतीयों को स्कूटर दिया। लगभग हर भारतीयों के पास स्कूटर होता था। बहुत ही शानदार। bajaj ग्रुप के चेयरमैन और पद्म भूषण से सम्मानित 2001 में इनको किया गया। कलकत्ता में इनका जन्म हुआ। तिरासी साल की उम्र में पुणे महाराष्ट्र में इनका देहांत हुआ। तो भाई rahul bajaj की बात करें तो 1938, 10 जून 1938 में, पहले rahul bajaj की हम बायोग्राफी ही देखते हैं, ठीक है। तो 1938, 1938 को इनका जन्म हुआ। कमल नयन bajaj और सावित्री bajaj. आपको बता दूं कि Indian independence fighter Jamnalal Bajaj, जो कि महात्मा गांधी के साथ बहुत ही क्लोजली एसोसिएटेड थे, उनके ये पोते हैं, ठीक है। हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में इन्होंने पढ़ाई की, सेंट स्टीफन कॉलेज दिल्ली में पढ़े, फिर cathedral and John Connon college में पढ़े, सरकारी लॉ कॉलेज में पढ़ाई की। भाई कमाल का करियर रहा। और 1965 में इन्होंने bajaj ग्रुप को टेक ओवर किया, ठीक है। और 50 साल इन्होंने bajaj को चलाया है। साढ़े सात करोड़ से बारह हजार करोड़ तक ये ले गए। 2005 में finally Rahul Bajaj step down from his role और इनके बेटे राजीव bajaj अब ग्रुप को मैनेज कर रहे हैं। ये चीज है। अब 2008 में bajaj ने तीन पार्ट में, bajaj auto को तीन पार्ट में, तीन यूनिट्स में बांट दिया। एक तो bajaj auto, bajaj फिनसर्व और जो इसकी होल्डिंग कंपनी है। तो ये चीज है। और उसके बाद फिर finally he resigned as the chairman non executive director of Bajaj Finserv और फाइनली मार्च 2019 में चेयरमैन एमेरिटस हैं, ठीक है। अब तो खैर इनका देहांत हो गया है। तो he was elected to Rajya Sabha, Rajya Sabha में भी इलेक्ट होके आए हैं ये। तो rahul bajaj का भाई करियर जो है वो कमाल का रहा है। आपको बता दूं कि rahul bajaj को जो क्रेमेट किया है ना, फुल स्टेट हुड ऑनर के साथ किया है। सारे पॉलिटिशियंस, वर्कर, रिप्रेजेंटेटिव सब कोई प्रेजेंट था दोस्तों, ये चीज है। और बीमारी थी, तिरासी साल के थे, लंबे समय से बीमार चल रहे थे और इनके जो आखिरी दर्शन के लिए बहुत बहुत बड़ी भीड़ जो है वो इकट्ठा हुई। एनसीपी चीफ शरद पवार, महाराष्ट्र के कैबिनेट मिनिस्टर आदित्य ठाकरे और, और भी बड़े-बड़े इंडस्ट्रियल टाइकून ने होमेज पे किया। Real make in India king थे Rahul Bajaj, was the real make in India king. Bharat में तो एक्चुअली में इन्होंने काम किया है, इन्होंने बनाया है हमारा bajaj.
तो चलिए bajaj chetak की कुछ बात करते हैं। bajaj chetak जो है अब तो भाई बहुत महंगी आने लगी है, लेकिन अभी तो इन्होंने इलेक्ट्रिक स्कूटर निकाला है। आई थिंक कितने की, सत्तर अस्सी हजार की है, शायद एक लाख की आती है, लेकिन बहुत एकदम बढ़िया इन्होंने, ये आप देख सकते हो ना कि मस्त डिजाइन इन्होंने किया है। तो 1965 से लेकर 2005 तक इन्होंने ये पूरी की पूरी कंपनी चलाई, चलाई है। ये हिसाब किताब है। तो bajaj ने शुरुआत की थी 1960 से ही, टू व्हीलर इंडस्ट्री को चेंज कर दिया। यहाँ पे हेलीकॉप्टर से आते हैं लोग, कार से आते हैं, लेकिन bajaj scooter से आते हैं। तो जब पल्सर bajaj ने निकाली, bajaj की पल्सर तो भाई आज भी जबरदस्त है। bajaj chetak का नाम जो है भाई महाराणा प्रताप का घोड़ा था ना chetak, बैटल ऑफ हल्दी घाटी में महाराणा प्रताप को chetak नहीं तो वॉरफील्ड से बाहर निकाला था, इतनी तेज भागा था मुगल नहीं पकड़ पाए थे। तो इसी के ही नाम पे chetak का मतलब bajaj का नाम रखा गया। तो ये जो 50 साल तक का सफरनामा है, है ना, ये इसकी शुरुआत bajaj chetak से ही हुई। अब उस समय लाइसेंस राज चलता था 1951 से लेकर 1991 तक। bajaj की मोनोपोली थी। जब chetak आया तो उसने पूरी टू व्हीलर इंडस्ट्री को रेवोल्यूशनराइज कर दिया। हर घर में आपको bajaj मिलेगा, कार की बात नहीं होती थी। हमारा bajaj, अमूल ने भी अभी ट्रिब्यूट दिया, सबने ट्रिब्यूट दिया। बहुत ही एक दुखद घटना है दोस्तों। तो लाइसेंस राज में दोस्तों अगर आपको सुई भी बनानी है ना तो भी आपको परमिशन लेनी पड़ती थी यहां पे सरकार से। ऐसा है क्या हिसाब किताब। लाइसेंस राज के दौरान तो पहले दिल्ली यूनिवर्सिटी में सेंट स्टीफन कॉलेज में गए ये, फिर 1958 में इन्होंने इकोनॉमिक्स से ऑनर्स की डिग्री हासिल की, और इधर अभी तक पूरा ये लाइसेंस राज अपने चरम सीमा पे है। और मुंबई यूनिवर्सिटी से फिर इन्होंने लॉ की डिग्री हासिल की, समझ रहे हो। और उसके बाद घर घर तक इन्होंने chetak scooter को पहुंचा दिया। जब इन्होंने chetak scooter को लॉन्च किया तो ये टू व्हीलर था, मध्यम वर्गीय के लिए था, ये मिडिल क्लास के लिए था। उस समय मिडिल क्लास जो है ना वो उभर रहा था। स्कूटर कारोबार के साथ साथ rahul bajaj ने मोटरसाइकिल उद्योग में भी कदम रखा। कावासाकी के साथ, जापान की कावासाकी के साथ गठजोड़ किया इन्होंने, और काफी इन्होंने बाइक्स बनाई। 2001 में इनको पद्म भूषण दिया गया। 2005 में फिर bajaj chetak scooter business से बाहर हो गया, और उसके बाद फिर प्रथम एज अ प्रबंध निदेशक, मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में इन्होंने अपना पद छोड़ दिया। फिर उनके बेटे ने संभाली कंपनी।
तो जब ये chetak बना रहे थे, manufacturers were not allowed to increase the production, खुद से नहीं, एट देयर ओन डिस्क्रिप्शन से नहीं कर सकते थे कि अगर खुद से यहां पे डिसाइड कर लिया कि हमने बढ़ा दिया। वेटिंग पीरियड पांच से दस साल का होता था। आप समझ रहे हो कि प्रोडक्शन नहीं, क्योंकि डिमांड बहुत ज्यादा थी। और bajaj chetak का तो भैया बहुत ज्यादा वेटिंग पीरियड था। उस समय की बात है दोस्तों, 600 डीलर्स के आसपास थे, बिगेस्ट टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर था उस समय। कार की बात करें तो कार का वेटिंग पीरियड बहुत ज्यादा था, लोग सोचते थे कार नहीं लेनी है, हम bajaj chetak ही लेंगे। तो दुनिया की उस समय लार्जेस्ट स्कूटर मैन्युफैक्चरर कंपनी थी। और यहां पे समझिए कि बहुत ज्यादा वेटिंग, कोई भी स्कूटर या कोई भी टू व्हीलर, टू व्हीलर उस समय थे लेकिन बहुत कम थे, कार्स भी थी लेकिन कम थी। bajaj chetak ने बोला परेशान मत हो, तुमको हम कोई वेटिंग पीरियड नहीं देंगे। तो अगर आप bajaj chetak लेने जाते थे, जैसे आज आप कार लेने जाते खुशी होती है ना, उस समय bajaj chetak के लिए खुशी होती थी। ये चीज है। एक बार तो इन्होंने 500 chetak scooter बेच दिए थे कस्टमर्स को एक दिन में। दिल्ली, पंजाब, आंध्र प्रदेश में chetak की पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा थी। मंथली बेसिस पे सत्तर हजार यूनिट्स तक bajaj chetak का प्रोडक्शन पहुंच गया था। सुपर और प्रिया, ये तो आपको, ये स्कूटर तो सभी को पता है, आगे बैठ के जाते थे, मेरे पिताजी के पास भी थी, कंपनी से मिली थी, पीछे बैठ के, पीछे बैठते थे, मतलब चार लोग तो आराम से बैठ जाते थे, है कि नहीं? हर किसी को याद होगा, नॉस्टैल्जिया, पुराने दिन याद आ गए होंगे। तो महाराष्ट्र स्कूटर कंपनी से एसोसिएटेड थे उस समय, जो bajaj auto ही ओन करता था। सुपर और प्रिया, ये दोनों स्कूटर जो है बहुत ज्यादा फेमस रहे। तो नाइनटीन सेवेंटीज में bajaj auto में काफी ज्यादा चेंजेस भी हुए। कंपनी ने इटालियन व्हीकल पियागियो से लाइसेंस लिया और बोला कि अब हम वेस्पा भी भेजेंगे, बेचेंगे। वेस्पा का मॉडल थोड़ा सा अलग था, ठीक है, जैसे यहाँ पे दो सीट देख रहे हैं ना, वो पूरा ऐसे एकदम कंटिन्यूअस सीट थी, आपको याद होगा, याद कि अभी भी वेस्पा काफी, अब तो इनके नए मॉडल्स आ गए ना तो काफी ज्यादा महंगी हो गई है स्कूटर्स। तो अर्ली सेवेंटीज में क्या हुआ कि भाई इन्होंने लाइसेंस लिया कि भाई आप मैन्युफैक्चर करो वेस्पा, लेकिन पियागियो ने बाद में bajaj का लाइसेंस रिन्यू ही नहीं किया। तो जब ये बात पता, पता चली rahul bajaj को, बोला अब क्या करें? rahul bajaj ने बोला कोई बात नहीं, खुद से गाड़ियां बनाएंगे, हम खुद की गाड़ियां बनाएंगे ना। तो तीन नए स्कूटर मॉडल निकाले, bajaj 150, bajaj chetak और bajaj सुपर। और फिर उसके बाद देखते ही देखते ब्रांडिंग इतनी बढ़िया की ना इन्होंने, ब्रांडिंग हमारा bajaj, वो भाई मतलब घर घर तक फेमस हो गया, आप समझ रहे हो, वो घर घर तक फेमस हो गया। और ये ट्रेंड इतना ज्यादा चला कि ये मतलब सबकी जबान का नारा बन गया। bajaj, rahul bajaj के सिंप्लिसिटी के किस्से बहुत फेमस है, बहुत ज्यादा। rahul bajaj के बारे में ये बोला जाता है कि भाई ये बहुत ही पुरानी कार स्कोडा चलाते थे, ये कभी भी शो ऑफ नहीं करते थे, कभी भी, और बहुत ही जनरस पर्सन थे, ही वॉज वेरी जनरस। तो ये तो देखिए लगभग लगभग सारे जो सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स हैं, आपने अक्सर देखा होगा कि उनमें ये जनरॉसिटी होती ही है। They were very very generous. अगर आप, अ, इनकी बात करें, इनके दो बच्चे हैं और एक बेटी है। राजीव bajaj और संजीव bajaj जो है वो कंपनी को चलाते हैं। इनकी बेटी सुनैना bajaj मनीष केजरीवाल से इनकी शादी हुई है, जो कि टेमसेक इंडिया के फॉर्मर हेड रहे हैं। रूबी हॉल क्लिनिक पुणे, पुणे में इनको भर्ती कराया गया था। इनका ट्रीटमेंट चल रहा था, हार्ट प्रॉब्लम इससे भी इनको चली रही थी और इलनेस की वजह से, बीमारी की वजह से इनका देहांत हो गया। अब स्कूटर मार्केट नाइनटीन नाइंटीज़ में स्कूटर मार्केट वॉज, मतलब ये गोल्डन एरा था। 1998 में टू व्हीलर इंडस्ट्री में 75% तो स्कूटर्स होते थे, है ना, और उस समय bajaj auto का जो शेयर मार्केट होता था वो 60% था, ठीक है। लेकिन 1991 के बाद जब लिबरलाइजेशन हुआ तो भाई बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज, बाहर की कंपनीज जो है वो भारत में आ गई। तो उसके बाद फिर अब तो शायद, अरे सॉरी, अब ये मैं bajaj की स्कूटर्स अब नहीं आती है, बंद हो गई, मैं बार बार बोल रहा था, लेकिन अब ई स्कूटर्स आती हैं, ऐसा नहीं है। तो bajaj ने फिर उसके बाद पल्सर निकाली। जब bajaj का डिक्लाइन हुआ तो इसके बाद इन्होंने पल्सर निकाली, पल्सर, पल्सर भी फिर घर घर का नाम बन गई, ठीक है। तो भाई, और पल्सर तो खैर बहुत ही ज्यादा, मतलब, अ, अब ये नया मॉडल आया है इसका, ठीक है, bajaj का, और ये पता नहीं ये शायद काफी महंगा है, ये तो ई स्कूटर है और ये पुराना मॉडल है, देख सकते हो दोनों एक दूसरे को देख रहे हैं। तो पल्सर भी बहुत ज्यादा हिट हुई। लेक्चर था, I hope आपको पसंद आया होगा। भगवान आत्मा को शांति दे, परिवार को ताकत दे। Thank you so much.